चमार बुलेटिन यूट्यूब चैनल के सभी दर्शकों को जैगुर रविदाश जी की सतनाम चवरवंस में जन्मे सभी संतो गुरुव महापुर्सों की चरणों में तासका कोटन कोटवार परणाम दर्शकों मैं आपको एक नुकुड तहसील जो के विदानसभा भी लगती है जिलाशारनपुर में है और उसी के गाउं में एक आसरम है कुराली आशरम ये लगबग 20-21 साल पहले इसका महाराज श्वामी समंदाजी महाराज ने रखी थी और यहाँ पर 25 अक्तूबर को वार्शिक संद सम्मेलन होता है जिसमें कई राज्यों से और जिलों से हजारों की संख्या में लोग आते हैं और सभी महाराज जी के नाम पर सत्संग फरमाया जाता है क्योंकि अकिल भारतिय संद सिरोमनी सत्गुर रविदास मिशन के तत्वाधान में ही जितने भी स्वामी समंदाजी महाराज के सत्संग फरमाये जाते हैं वो शबी अकिल भारतिय संद सिरोमनी रविदास मिशन के नुसार तो यहां पर जो माहत्मा है बेकराजदास जी बहुत अच्छे संत है मैं भी पहली बार यहां मेरा आना हुआ और बढ़िया अच्छा लगा बहुत अच्छा साफ सुन्दर माहूल है गाउं की संसकर्ती आपको पता ही है आज भी किस तरह होती है और गाउं में भी बड़े बड़े अच्छे अच्छे आसरम बना करके अपनी धरम और संसकर्ती को आगे चलाने के लिए उनको बढ़ाने के लिए बच्छों को युवाओं को बुजर्गों को सत्संग में बुलाया जाता है जहां पर उनको समझाया जाता है गुरु माहराज आजी एक से लागता है जब लोग संत्संग में बैठते हैं संत्संग ने संगटन दिया है समाज को एक जुटता दी और उसलिए समाज को कि मैं हम आसां सबी मृब को अपने साथ जुढकर रहना चाहिए और अपने सभी संख वे धार्मिक कारी कर्मों आयो जोनों में हम लोगों को जाना चाहिए और ये कुराली आश्रम है बहुत अच्छा आश्रम है आप दर्शन करें इसके ये मंदिर है और बहुत संख्या में लोग आई हैं सत्संग के जनक सत्गुर रविदास जी महराज हैं उन्हीं की विचारधारा को आगे बनाते हुए हमारे लाखो संत जो हैं देश में पूरे दुनिया में परचार करते हैं सत्गुर रविदास जी महराज का और स्वामी समंदास जी महराज जी भी उन्हीं में से एक है और सत् समाजिक परिवर्तन किया कि इन जो लोग हमारे चमार कौम के लोग क्युमिनिटी के लोग धरम परिवर्तन कर रहे थे उनको बताया समझाया कि तुमारे कुल में तुमारे घर में इतने बड़े गुरू हुए है तुम फिर भी धरम परिवर्तन कर रहे हो क्या जूरत है तुम अपनी नेक कमाई के साथ साथ में वो अपने घर में जो है एक सेवा के रूप में पूजा भी निकालते हैं, जिस पूजा से जो है आस्रमों को और गरीबों के लिए खाना, बोजन, शादी, विया के लिए उस पैसे को डोनेट करते हैं, थोड़ा-थोड़ा अपना गल्ला ए सबन को अन, चोटे बड़े सबसंबसे रिदास रही परसन, भाई वो जो उनका कहना का अर्थ था, उसको कोई करने के लिए हमारे लिए उपर से तो आएगा नहीं, वो हवेवस्था हम लोगों को बनानी पड़ेगी, भाई कोई मजबूत आदमी है, कोई कमजोर के मदद कर सद्गूर स्वामी समंदाजी महाराज जैसे गुरू हुए हैं, जिन्नों ने अपने जीवन काल में हजारों कन्याओं की गरीबों की शादियां कराई और उनके चार पान सो आस्रम हैं, बहुत सारे महात्मा जिदर भी पैर रखो उधर ही उनके नाम पर मिले लगते हैं, प बड़े बड़े आलिशान उनके आस्रम हैं, और महाराज जी बहुत ही अच्छे महाराज हैं, जो यहां के परबंदक हैं बेगराज दास जी, उन्होंने ये विवस्था, क्योंकि सुचार रूप से 25 अक्तूबर वैसे मासिक जो यहां प्रोग्राम होता है, वो 25 तरीको होत होता है, जीक्षी बवस्था के लिए महाराज जी एक महीना पहले से तयारिया यहां जुट जाती है, इनको कहीं खेतवेत वालों को भी कराना पड़ता है, एक सार दाकी टेंट लगाया जाए बोजन पकाने के लिए यहां, कारीगर लोग लगे हुए हैं अलवाई, जो इन बहुत एक भवे आलिशान आसरम बना हुआ है, और यहां के जो परबंदक है महात्मा बेग राजदास जी, उनसे भी आपकी वारता कराएंगे, वो बताएंगे के महाराज जी ने इसको इस आसरम को जो इतना अच्छ सवारा गया है, बनाया गया है, इसको कितना समय लगा, महाराजी सतनाम जी, यह आसरम है और उनी के नाम की यह समपत्ती है, उनी के सानिध्य में प्रोग्राम चल रहे हैं, और हमारे आने से पहले पर्थम में हाँ सुसील दाजी, दो-तीन वर्स वो भी सेवा करकर गए, उनके बाद रामपाल दाजी आए, रामपाल दाजी भी पांट-सात साल यहां पर गुरू जी के सानिध्य में यह सालाना प्रोग्राम करते रहें, महिन्य की तारीक करते रहें, और 2011 में यहां पर हम आए, 2011 से गुरू, जी हां, 2011 में, यह हमारे द्वारा हो रहा है, सद्गुर स्वामी समंदास महराजी के सानिध्य में, तो यह बार्वा प्रोग्राम है, गुरू महराज के चर्णों में यहां पर बहुत दूर-दूर से संगत आती है, हरियाने से, पंजाब से, और अपना सारनपुर छेत्र है वो सभी गुरू महराज के चर्णों में जुड़ा हुआ है, मेरेट से भी आते हैं, और जो अपना गुरू दंदाजी का आस्रम है, नया गाउं मिध्यडा, महा से भी संगत आती है गुरू महराज की अब तक तो करपा है, संगत बढ़ रही है, कोई अंतर नहीं हुआ है, गुरू महराज के सानिय दे में, सभी आ रहे हैं, वराबर आ रहे हैं इस प्रोग्राम के लिए मुझे दो महिने लगते हैं, दो महिने में पुरा परचार परशार करते हैं यह सारनपुर की भी है और अपने ग्राम कुराली की भी है, यह हर वर सेवा करती है, जी, हाजी, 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 दो दिन पहले आ जाते हैं, बहुत अच्छा सेयोग होता है, जी, तभी यह प्रोग्राम चलना है, जी, सद्गुर स्वामी समंदास महराजी को मानने वाले हैं, सभी लोग उनी के सारनिदे से जोड़े हैं, उनी का प्रोग्राम है, सभी हर सुल्लास के साथ, हाजी, हाजी, आद्रनिय प्रंपुजय प्रमसंत सिरोमणी रविदास महराजी के सतसंग की खुसी में, आदरणिय प्रम्पुजय प्रमसंत सिरोमनी सत्गुर स्वामी समंदास महराजी के सानिद्य से ये मेला लगा हुआ है ये मतलब कोई पीठ नहीं है ये सत्संग के द्वारा ही और सत्गुर स्वामी समंदास महराजी के सानिद्य से ही तब से गुरु महराज जी का यहां आना जाना हुआ तब से ही यह मिला है इससे पहला यहां कोई मिला नी था सद्गुरु स्वामी समंदास महराज जी के सानिध्य में हमें 20-25 वर्ष हुआ आए निवासी अपना निवासास्थान गराम चांदसमंद जो जनमस्थान है वो चांदसमंद है और 2088 में 88 नवासी में हम नयागाओं मदेड़े आ गये थी महाँ पर निवासास्थान है हाजी नयागाओं मदेड़े जैसे ही आसरम हुआ आश्रम बनते ही हमारा सानिय दे सद्धकुर स्वामी समंदास माराजी के सानिय दे में और महात्मा गोरधन दाजी के दुवारा हुआ ये महात्मा जी रजादाजी है ये रजादाजी है जनमस्थान इनका लुंडी है और संभुगर आश्रम इनके सानिद्थे में चल रहा है ये सद्धकुर स्वामी समंदास महाराजी के आदे सानों सारी ये छटी तपस्या कर रहे हैं पांच तपस्या उनके सानिद्थे में रह चुके हैं अब ये बारे वर्ष की है ये बारे साल के लिए खड़ी तपश्या में है और ये 26 सितंबर से खड़े हुए है हाज ये सद्गुर स्वामी समंदास महराज के चड़ों में सलंडर है पूर्ण तरीके से समर्थन है तो ये इपना जीवन उनी के चड़ों में बलिदान करना चाहते है कि उनी के सानिध्य में जी हाँ गुरु महराज के चड़ों के दुआरा ही हमने वहाँ पर 2016 में गुरु महराज के परचार के लिए पहुँचे जैसे ही 2016 में तो गुरु महराज की प्यारी साथ संगत वहाँ पर प्रेमियों के सत्संग समझ में आया तो उन लोगोंने मिलके जो गुरु महराज के चड़ों में कुछ जगे बेट की जो दो कनाल में है दो कनाल जगे है और राम आसरम ठीक है और आसरम की जगे बेट करता राम सिंग दास सनोप नानक जो उन्होंने ये आसरम की जगे गुरु जी के चड़ों में बेट की है तो उनके चड़ों में उनको सौप दिया और गुरु महराज के गुरु समंदास महराज जी के नाम ही उन्होंने वो रिश्टरी की गई है स्वामी जी के नाम रिश्टरी है और उनी के सानिध्य में वाशरम चल रहा है माशिक तिथी वहाँ पर पर्थम इतवार है पहले रविवार को महा सत्संग किया जाता है सत्गुर स्वामी समंदास महराज जी वहाँ पर पहुँचे थे और उन्होंने यादेश किया था कि पहले इतवार की संगत लगाया करो तो हम तभी से पहले इतवार की वहाँ पर संगत लगा रहे है यहाँ पर मासिक तिथी जो है यह 25 हर महिन्य की 25 तारीक है हर महिन्य की 25 तारीक है हाँ जी हाँ सभी आते हैं सभी आते हैं यह आस्रम जो है देगे समाज के बिना तो चलता नहीं मगर यह आस्रम जो है सदुकुर स्वामी समंदास महराजी के नाम ही है यह गाउं के थोड़ा भार है हर साल हां जी हां सरसा हाज भां जीम हम रह में तो सभी गुर्व महराज के चढ़ने में यह विंद्धियर्दास करते हैं कि जैसे सद्गुुर अच्छें आज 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 बहुत गुरु महाराज के चड़न में हमारी तुभी इंतियर्दास यही है कि जैसे उने के सानिध्या में जोड रहे थे जैसे उनके सामने लगे हुए थे अब भी यही समझे कि सद्ध्गुर स्वामी हमारे पास ही है और हमारे सामने हैं जो भै उनका जब था वो ही अब होना चाहिए जैसे हम जब चल रहे ते ऐसे हम चलने चाहिए तब तक हमारे मन में वो ही भै रहेगा तो हम गुरु माराज से यही विंते करते हैं कि हमारे से कोई ऐसा कारिये ना करवाए ताकि समाज में समाज जो हमें से नफरत हो या समाज के परती हमें दलानी पैदा करनी पड़े ऐसा ना हो स्वामी जी ने भी रविदास जी महाराज ने कहा है रविदास सोई सादू बला होई सदा निर्वेर सुखदाई समता गहें मांगे सब की खेर यह सादू वही है जो सब के लिए समान रूप से क्योंकि उसके लिए कोई जाती नहीं होती वो अखंड समाज होता है सब इमानव जाती के लिए परोपकारी होते हैं सदाचारी होते हैं और सब कोई आशिरवाद के रूप में वो संगत को जोडते हैं महाराज के चरणों से तो आपका भी परिस्रम है महाराज जी आप वहां से चले और पता नहीं कितनी आपने यातराय की हैं स्वामी जी के साथ उनके आदेश को बजा रहे हैं तो आपकी मेहनत को भी हम चरणों म बंडारे में भी देखे बंडारे से देखे यह जो बंडारा है सद्गुर स्वामी समंदास महाराज जी का है गुरू जी कहते थे कि वही मैं अपने गुरू के बंडारे कर रहा और वह तम करियो या ना करियो तो यह हमारे लिए सीख थी क्योंकि सद्गुर स्वामी समंदा सब्सक्राइब करें लिए अपने गुरु के चर्णों से दूर ना हो जाई हो अपने गुरु के चर्णों में लगे रही हो तो यह सद्गुर्ण स्वामी समंदास महराजी का भंडारा है उनी के नाम का है उनी के सानिद्य में है देखे आदरने परमपुजे परमसंत शिरोमडी रविदास महराजी का सत्गुर्ण स्वामी समंदास महराजी का जो आसरम के चारो तरफ जमीन है जिन महापुरुषों की जमीन है उन्हें हमें कहने की अविशक्ता नहीं होती वो हमारे इस प्रोग्राम के लिए अपनी की फ़सल भी खड़ी हो तो उसको भी में काट देते हैं इतना सहयोग रहता है कि प्रोग्राम आने से पहले ही वो हमसे अपने आप पूछ लेते हैं कि प्रोग्राम कहा करना है और जब से 2001 से आसरम चला हुआ है तो तभी से यह जो संपत्ति आसरम के चारो और है इन्हीं की जमीन में सत्संग और भंडारे चलते आ रहे हैं बोलिये स्वामी समंदाज जी महराज की जै परम शर्दे दादा गुरू ग्यान विप्संदाजी महराज जै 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 ते निए करो हाद etा आजे कहाने बाले हूँ । हुआ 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 है हुआ हुआ है मेरे सम्त गुर्थ पर नसाओ हुआ है कर दाना जर्ण नगालो कर थारी हो गई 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 गल्रावी भाशा रिया प्र्वा Ale मुश्मा रिया मुश्मा रिये दिम काम में आयोंति कि तो धर के कुमारे जिडकोगे आय Lakes कमारे जनिता defy, एंदे कुमारे जिलोंति दिन कर दो दो प्ला कि साहओ कि थी तर लो के थी वो देख, जिल एगक चाहिभ और जिक चांकोग में ज Esto carved जिडकोगे कर दो सब्सक्राइब कर दो सबस्क्राइब कर दो सबस्क्राइब धिरेग सो दो अने लगना लो, तो मेरद गजितरी भेर दान लो, तो है मेरद दो जड़ाना लो, तो मेर गजितरी लो मेर. विझा Twitch नाव हुषा वेसर लांतीर होग। पन्खर जाऊ के लίग हो जाता हुषब खाधिनों के तो तो खामयदे खाधिनों के लाग। झा ले ऑ्म को गोollar Lewis जाभा खुआ रेस्टीर मैं वे हुषब लोड़ी की, लोड़ी काचल माची आराक पूल ऑझराख का phrase माची कार में औरना की दाहिता अग्सा आरी 수ि enc आरी हो शलिप मिली कार आरी बोल ऐहा है आरी हो जात मिली है वे आराक आराख nem कि आराक मिली आराक बझा मिली मैं कारी नोबफे भी है, मैं के नखालो, कर हाथ। मैं कि नखाले वर मैं को नखाले उंपर्टकेशित भी है, मैं के नखाल के हाथ। कर दो लगयोख कर दो कि आऊ अगोग जोग जो ऑग अजालिग हुए करो एले सक सबदादी नाय चरबको आज़ थी रहा हुआ हुआ अज़ गुतैंस भाल शवय कर दोिपनावें, तो खाल शादी हूवैं, तो घढ टो मरेख सही ए। आजो य कर दो भालताकि प्तель होगयी। तो प्त lasts खाल शादी होगही। तो ज 약 आज दाल शादी होगही। कुलो नहीं ताहसे के जेली कि श्रकष्य श्रक झालो नहीं ताहर हो गयी बोला सक्रूसवी संधनान महां की, आज के महां सचैन की, सक्रूसवी संधनान महां की, जगतबरिदाल महां की, दोलो साध बूसा दामी वारब लेलो को जब दपराइबा है अधिए पिर अपरेबा भाद लेगए लेलो आप पखाटेगे अधिदा मुंशिल आगे टक्किन ख़ली में ख़ली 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 में ख़ली जब ख़ली ख़ली जायो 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 बोल ये परमसंस्टी रोमणी सद्गुरु स्वामी रविदाज गी सद्गुरु दादा ग्यान विक्सुकदा जी महराज गी आज के महान सत्ग की आज की महान भूजा की आत्मा श्री बेगराज टाज जी की सभी संसमाज की सत्गुरु